Hello everyone, welcome back to my revision series. आज हम बात करने वाले हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स में सबसे पहला Topic Simple Microscope. तो हमें पता है Ray Optics में ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स का जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Simple Microscope. Simple Microscope में हम सबसे पहले क्या यूज़ करते हैं? कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करते हैं। Simple Microscope किस चीज़ के लिए यूज़ होता है? जितने भी टाइनी ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी एक मैग्नीफाइड इमेज देखने के लिए हम Simple Microscope को यूज़ करते हैं। बेसिकली मैग्नीफाइंग ग्लास की अगर बात करें तो वो एक तरह का Simple Microscope है। छोटे ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स हमारे जो लेटर्स लिखे हैं, अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं, स्मॉल हैं, जब हम उसको देख रहे हैं हमें उसमें बड़ी इमेज मिलती है, मैग्नीफाइड इमेज मिलती है, तो वही काम हमारा Simple Microscope का है। तो जितने भी स्मॉल ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी मैग्नीफाइड इमेज देखने के लिए हम Simple Microscope को यूज़ करेंगे। हमने बोला इसमें हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस है, किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है? Ray Optics में हमने जब बात की है कि हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस से सिक्स रे डायग्राम्स बनते हैं, तो सिक्स्थ वाला जब ऑब्जेक्ट हमारे पास बिटवीन ओ एंड एफ होता है, object between optical centre and focus lie करता है, तो इमेज कहाँ बनती है? पीछे बनती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है, मैग्नीफाइड बनती है। तो वो हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस का सिक्स्थ केस हम यूज करेंगे कि फर्स्ट रे पैरेलल, पैरेलल हमेशा फोकस से पास करेगी, दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी, डाइवर्जिंग रेज हैं, appears to meet at on the same side of the object. तो ये हमारे पास इमेज आ गई, ऑब्जेक्ट हमने लिया बिटवीन ओ एंड एफ। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं सिक्स्थ केस की। सेम चीज हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे कि हमने कॉन्वेक्स लेंस लिया, हमने बोला यहाँ पे हमने जो ऑब्जेक्ट रखा है वो कहाँ पे रखा है, बिटवीन ओ एंड एफ रखा है। अब object between O and F है, फोकस से रे गई, ऑप्टिकल सेंटर से पास की, हमने उसको एक्सटेंड किया, इमेज बना दी। तो यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट चीज जो हम डिफाइन कर रहे हैं कि जो हमारा एंगल बन रहा है इमेज के साथ, प्रिंसिपल एक्सिस, ऑप्टिकल सेंटर और जो इमेज रेज बना रही हैं उनके साथ जो एंगल है वो कौन सा है, बीटा है। हमें निकालनी है magnifying power. Magnifying power basically क्या होती है, it is the ratio of beta is to alpha, angle subtended by the image at the eye of the observer to the angle subtended by the object at the eye of the observer. Image ने कितना एंगल बनाया, ऑब्जेक्ट ने कितना एंगल बनाया, बीटा is to alpha. अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में, डिस्टेंस बहुत क्लोज है, जो लेंस यूज किया है उसकी फोकल लेंथ बहुत कम है। तो अगर हम बोल रहे हैं कि हमने यहाँ कोई ऑब्जेक्ट प्लेस किया जो कि ऑप्टिकल सेंटर के भी बहुत क्लोज है, तो बीटा एंगल भी बहुत स्मॉल हो जाएगा। तो अगर एंगल स्मॉल होते हैं तो हम टैन बीटा इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, अल्फा के साथ टैन अल्फा इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। अब हमने बोला ये मेरा ऑब्जेक्ट, ये मेरी इमेज, इसके विद रिस्पेक्ट टू दोनों का एंगल सेम आ रहा है, बट कुछ डिफरेंस तो होना चाहिए। अगर दोनों का एंगल सेम होगा ऑब्जेक्ट और इमेज का, तो बीटा इज टू अल्फा की वैल्यू मैग्नीफाइंग पावर तो वन हो जाएगी। सेम साइज, जो ऑब्जेक्ट का साइज है सेम साइज की इमेज बन जाएगी। वो तो नहीं चाहिए हमें, हमें तो मैग्नीफाइड इमेज चाहिए। तो मैग्नीफाइड के लिए क्या करना पड़ेगा? मैग्नीफाइड के लिए हमने बोला कि हम एंगल्स को डिफ्रेंशिएट करते हैं। उसके लिए इमेज के ऊपर ऑब्जेक्ट की हाइट के जितना हम एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट इमेजिन करेंगे। ऑब्जेक्ट की हाइट जितना सेम पोजीशन पे हमने एक और ऑब्जेक्ट कंसिडर किया, उसके साथ प्रिंसिपल एक्सिस जो एंगल बना रही है उसको हमने अल्फा बोल दिया। तो हमने एक एंगल ले लिया बीटा, दूसरा ले लिया अल्फा। अब लगाओ इन ट्राइंगल एबीओ, तो जो हमने ट्राइंगल्स लिए ये हमारे पास आ गया इन ट्राइंगल एबीओ और हमारे पास A dash A one B dash O, तो इसको हम ले लेते हैं O. Perpendicular upon base, perpendicular upon base, तो ये आ जाएगा A B upon B O. दूसरा perpendicular upon base, perpendicular upon base, तो A one B dash upon O B dash. A one B dash हमने सेम हाइट के कंसिडर किए हैं, दोनों सेम हैं, तो क्या ए वन बी डैश को हम ए बी लिख सकते हैं? ए वन बी डैश को हमने ए बी लिख दिया, तो मीन्स हमारे पास जितना ये था उतना ही ये, मतलब हमने बोला जितना ये ऑब्जेक्ट था सेम साइज का हमने एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट इमेज पे कंसिडर कर लिया, उसके साथ एंगल बन रहा है अल्फा, प्रिंसिपल से प्रिंसिपल एक्सिस और साथ में ऑप्टिकल सेंटर का। टैन बीटा निकाला, टैन अल्फा निकाला, मैग्नीफाइंग पावर में पुट कर दिए दोनों। जब हमने पुट कर दिए तो हमारे पास ये आ गई रेशियो किसकी, A B upon B O divided by A B upon B dash O. तो A B A B cancel, ये आ जाएगा B dash O upon B O. B dash O कितना है, बी डैश से ओ तक का distance, image distance V. All the distances are measured from the optical centre, तो ऑप्टिकल सेंटर से इमेज तक का डिस्टेंस we, ऑप्टिकल सेंटर से ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस you. तो ऑप्टिकल सेंटर से इमेज तक के डिस्टेंस को वी की जगह हमने माइनस we लिख दिया, ऑप्टिकल सेंटर से ऑब्जेक्ट तक के डिस्टेंस को हमने माइनस you लिख दिया। Sign convention, all the distances taken in the direction of incident light are taken positive, उसके ऑपोजिट नेगेटिव हो जाएगा। इधर वाला पॉजिटिव, उसके ऑपोजिट क्या हो जाएगा हमारे पास, नेगेटिव हो जाएगा। तो इसका मतलब अगर हमारे पास ये वाला डायरेक्शन पॉजिटिव है, ये नेगेटिव हो गई, तो minus V upon minus U कितना आ गया, वी अपॉन यू. तो ये हमारे पास क्या आ गई, ये आ गई Simple Microscope की मैग्नीफाइंग पावर।
कैसे निकाली? Between O and F case लिया, ऑब्जेक्ट प्लेस किया, ऑब्जेक्ट प्लेस किया, उसमें हमने बोला कि हमारे पास जो इमेज बन रही है यहाँ बन रही है, दोनों का एंगल देखा सेम आ रहा था, मैग्नीफाइंग पावर तो चेंज ही नहीं होगी, इमेज तो सेम साइज की बन जाएगी जितने साइज का ऑब्जेक्ट है, ये नहीं चाहिए हमें। ऑब्जेक्ट से जो इमेज है, इमेज हमें मैग्नीफाइड चाहिए। तो हमने बोला यहाँ पे हम कोई एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट कंसिडर करते हैं जो एंगल बना रहा हो अल्फा। तो यहाँ पे हमने मैग्नीफाइंग पावर में दोनों की वैल्यू पुट कर दी, tan beta is to tan alpha में किसके इक्वल आ गया, we upon you के इक्वल आ गया। अब हमने फर्स्ट केस लिया और सेकंड केस लेना है किस चीज के लिए, ये मैग्नीफाइंग पावर एक बार देखेंगे कब मैक्सिमम होगी और एक बार देखेंगे कब मिनिमम होगी। स्मॉल एम की वैल्यू एक बार मैक्सिमम एक बार मिनिमम। मैक्सिमम के लिए हमने बोला कि जब हमारी इमेज जो है least distance of distinct vision पे बनेगी तब हमारे पास जो मैग्नीफाइंग पावर है वो मैक्सिमम होगी। मतलब least distance of distinct vision मतलब हमारे पास कितना होता है, हमने टेंथ क्लास में किया था 25 सेंटीमीटर। जब आप 25 सेंटीमीटर के अंदर ऑब्जेक्ट लाने लग जाते हो तो क्या हो जाता है, स्ट्रेन पड़ना शुरू हो जाता है। तो least distance of distinct vision हमारे पास कितना है, 25 सेंटीमीटर है। और हम ये मान रहे हैं कि उस पॉइंट पे हमारे पास जो इमेज बनेगी वो कैसी होगी, फुल क्लियर होगी, मैग्नीफाइड होगी, हमें अच्छे से दिखेगी। तो मीन्स हमारे पास मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर कब होगी, जब ऑब्जेक्ट जो हमारे पास इमेज बना रही है, आप ऑब्जेक्ट को ऐसे प्लेस करो, ऑब्जेक्ट को ऐसे प्लेस करो कि जो इमेज है हमारे पास least distance of distinct vision पे बने। तो हमने लिया lens formula, one by V minus one by U is one by F. अब हमने वी से थ्रू आउट मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया v upon v minus v upon u is v upon f, v से v cancel, v upon u equation number 1 बता रही है, ये क्या है, m, मैग्नीफाइंग पावर। तो 1 minus m is equal to v upon f, यहां से मैग्नीफाइंग पावर आ जाएगी 1 minus v upon f। V कितना है, least distance, distance of distinct vision, तो क्या हम v को d पुट कर सकते हैं यहाँ पे, हमने v को यहाँ पे माइनस डी पुट कर दिया, तो ये आ जाएगा हमारे पास 1 प्लस डी अपॉन एफ। तो ये हमारे पास जो मैग्नीफाइंग पावर आई है ये मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर है, means when the image is formed at least distance of distinct vision. अब इसी का ही सेकंड केस देखेंगे, जब हमारे पास जो इमेज है, फाइनल इमेज है, इन्फिनिटी पे बनेगी, तब हमारी जो मा-, मैग्नीफाइंग पावर होगी वो मिनिमम होगी। जब हमारी जो फाइनल इमेज है कहाँ बनने वाली है, इन्फिनिटी पे बनने वाली है, तो मैग्नीफाइंग पावर कम हो जाएगी।
तो मैग्नीफाइंग पावर कम होगी। इमेज इन्फिनिटी मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस पे होना चाहिए। इस चीज को हम प्रूव भी कर सकते हैं कि अगर ऑब्जेक्ट यू को माइनस यू ले लें, इमेज फाइनल इन्फिनिटी पे है, लेंस फॉर्मूला लगाया one by F is equal to one by V minus one by U, values put कर दी, वी की इन्फिनिटी, यू आ गया माइनस यू, तो वन बाई यू कितना आ गया एफ, मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस, ये हमें पता भी है। अगर हमें इमेज इन्फिनिटी पे चाहिए तो ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस पे होना चाहिए। तो means image infinity object focus, तो यू एफ पे, और वी हमारे पास किसी डिस्टेंस पे बनेगी डी पे सपोज, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या आ गया मैग्नीफाइंग पावर का, डी अपॉन एफ। ये है मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर के लिए। मिनिमम मतलब इमेज कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे। ये है मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर के लिए, मतलब इमेज कहाँ बनेगी हमारे पास, least distance of distinct vision पे। Least distance of distinct vision पे जब इमेज बनेगी तो मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर होगी। पर जब ऐसे होता है तो स्ट्रेन आना शुरू हो जाता है आंखों पे। इन्फिनिटी पे जब दूर कहीं हमें कोई चीज़ दिख रही है तो स्ट्रेन नहीं होता, कोई स्ट्रेस नहीं पड़ता। जैसे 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 पास लेके आना शुरू करते हैं स्ट्रेन पड़ना शुरू हो जाता है। तो means maximum magnifying power when the image is formed at least distance of distinct vision, उसके लिए लेंस फॉर्मूला लगाओ, उसमें से एम निकालो, एम मीन्स मैग्नीफाइंग पावर। तो हमने वी से थ्रू आउट मल्टीप्लाई किया, उसमें से एम निकाला, वो आ गया one plus D upon F. तो ये maximum magnifying power when the final image is formed at infinity, मतलब ऑब्जेक्ट फोकस, तो मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर वो आ जाएगी डी अपॉन एफ। तो ये दोनों फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, एक मिनिमम के लिए, मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर के लिए, एक मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर के लिए one plus D upon F. तो ये था हमारे पास Simple Microscope, मैग्नीफाइड इमेज के लिए यूज होता है। लेंस यूज करते हैं हम जिसमें ऑब्जेक्ट होगा between O and F, virtual erect and magnified image बनेगी, object low between O and F, final image बन गई, बट एंगल तो सेम बना रहे थे ऑब्जेक्ट और इमेज, तो हमने डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट कंसिडर किया, बीटा इज टू अल्फा लिया, ये आ गया tan beta is to tan alpha, values put की तो हमारे पास वी अपॉन यू आ गई Simple Microscope की मैग्नीफाइंग पावर। फिर हमने बोला अगर हम केस लेते हैं least distance of distinct vision का, ये है हमारे पास मैक्सिमम का केस, जब हम लेंगे फॉर नॉर्मल एडजस्टमेंट, जो हम देखते ही हैं नॉर्मल लाइफ में जो भी हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं, तो जब फाइनल इमेज कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे। इन्फिनिटी मतलब लेंस बहुत छोटा है, उसके लिए कुछ दूर का डिस्टेंस भी इन्फिनिटी की तरह एक्ट करेगा। चींटी को दीवार पे चढ़ना है तो उसके लिए तो वो दीवार इनफाइनाइट हो गई। तो मीन सेम चीज हमारे पास, ये स्ट्रेन वाली चीज है 25 सेंटीमीटर जो हम डिस्कस करते हैं, ये विदाउट स्ट्रेन है, जो भी हम दूर कहीं चीज देख रहे हैं बट दिख रही है हमें क्लियरली, तो वहां मैग्नीफाइंग पावर कम हो जाती है, यहाँ मैग्नीफाइंग पावर जो है वो मैक्सिमम होती है। चलिए बेटू, बाय।